नेगेटिव इंपैक्ट। अब देखो, जैसा कि मैंने आपसे पहले बोला कि हर चीज के फायदे होंगे ऐसा तो नहीं हो सकता, क्योंकि कहीं ना कहीं globalization से ये चीजें हमें फायदे मिले तो कुछ ना कुछ नुकसान भी होंगे, ठीक है। ह-, हर कॉइन के दो फेसेस होते हैं, क्या क्या नुकसान है एक मिनट रीड करें, मैं पानी पी लूं जरा। ओके हाँ, चलो देखते हैं नेगेटिव क्या है। तो job loss in developed country, सबसे नुकसान। अब देखो इलॉन मस्क सर ने ये बोला कि भाई मैं तो अपनी इन्वेस्टमेंट यूएसए से लेकर के कहां जाने वाला हूं, इंडिया में जाने वाला हूं। तो भैया हमारे जो ऑनरेबल प्राइम मिनिस्टर हैं पीएम मोदी जी, तो खुश हो गए कि चलो फाइनली इतने मतलब इतने टूरिज्म के ऊपर खर्चा करने के बाद, इतना खर्चा नहीं बोलूंगा उसको मैं, इन्वेस्टमेंट के बाद एक कंपनी आ गई इतना बड़ा इन्वेस्टमेंट लेके, तो इंडिया तो खुश, क्योंकि इंडिया में जब प्लांट आएगा, ठीक है, तो प्लांट से मैन्युफैक्चरिंग, प्रोडक्शन और उससे एम्प्लॉयमेंट। लेकिन ये बात जो है जो बाइडन साहब को बिल्कुल पसंद नहीं आने वाली। वो बुलाएंगे इलॉन भैया को, बोलेंगे इलॉन सर ये बताओ हमारा देश इतना बड़ा इतना एडवांस, तो आप हमारे देश में तो काम कर नहीं रहे, आप दूसरे देश में इतनी दूर जाके काम कर रहे हो। इसका मैं एक बताता हूँ, लाइक कहा जाता है, like I am not sure कि कितना रिलायबल है ये, बट ठीक है एग्जाम्पल के लिए तो यूज कर सकते हैं। तो ये कहा जाता है कि एक बारी जो बिल गेट्स सर है, ठीक है, होपफुली आप में से बहुत से स्टूडेंट्स बिल गेट्स सर का नाम जानते होंगे, तो जो नहीं जानते मैं उनके लिए बता दूं, माइक्रोसॉफ्ट के ऑनर जानते ना, माइक्रोसॉफ्ट तो जानते होंगे डेफिनेटली। तो माइक्रोसॉफ्ट जो कंपनी है उस कंपनी के जो ओनर है वो बिल गेट्स है। उनसे एक बारी पूछा गया कि गेट्स साहब आप ये बताएं कि इतना ज्यादा स्किल्ड लोग जो है वो यूएस में है, तो यूएस की इतनी बड़ी-बड़ी जो कंपनीज हैं वो ज्यादातर एम्प्लॉयज को इंडिया से क्यों बुलाती है काम करने के लिए? तो गेट्स साहब ने सिंपली ये बोला कि अगर हम इन इंडियंस को काम के लिए नहीं बुलाएंगे then within two to three year there will be another Microsoft, ठीक है, कहां पे? In India. That they are, मतलब इंडियंस इतने टैलेंटेड हैं कि अगर उनको यहां नहीं बुलाया गया तो वो अपने देश में ही क्या कर लेंगे, माइक्रोसॉफ्ट बना देंगे और हम फिर इतने जाइंट रह नहीं पाएंगे। मतलब समझे आप, कि उनको ये बात का बहुत अच्छे से पता है कि इंडियंस का पोटेंशियल क्या है, इसीलिए ये कंपनीज उठ करके यहाँ पे जॉब करने के लिए, सॉरी बिजनेस करने के लिए आती है। लेकिन आप ये सोचो, जब ये कंपनीज हमारे देश में आकर के बिजनेस करने लगेंगी, इससे इनके देश की इन्वेस्टमेंट्स तो डाउन हुई ना, और अगर स्टूडेंट इनके देश की इन्वेस्टमेंट डाउन हुई तो इसका मतलब क्या हुआ? इसका मतलब ये हुआ कि इनकी कंट्रीज में कहीं ना कहीं जॉब्स जो हैं वो कम पड़ने लग जाएंगी, राइट। ठीक है, यही लिखा है हमने। On one hand, while globalization has led to increase in job opportunities in developing countries, it has adversely affected the job market in developed countries. Full stop. The American and European companies are increasingly outsourcing. अब यहाँ एक वर्ड यूज हुआ है स्टूडेंट, मैं ये भी क्लियर कर देता हूँ साथ साथ, क्योंकि आप international बिजनेस पढ़ रहे हो तो आगे भी आएगा ही आएगा। आउटसोर्सिंग तो ज्यादातर जो फेमस है वो किस नाम से फेमस है? बीपीओ। आप सुनते होंगे बहुत बार, क्या कहते होंगे बीपीओ में जाता है काम करने, यार बीपीओ में मेरा दोस्त काम कर रहा है। What is that BPO? Again assuming that आप में से ज्यादातर कॉमर्स स्टूडेंट तो काफियों को पता होगा, जिनको नहीं पता उनके लिए मैं बता रहा हूं। That is called business process outsourcing. Now what do we mean by business process outsourcing? देखो स्टूडेंट, बहुत सिंपल है। बिजनेस प्रोसेस आउटसोर्सिंग, बिजनेस का एक ऐसा प्रोसेस जिसमें आप अच्छे नहीं हो, you are not good at, उस प्रोसेस को एक ऐसी ऑर्गेनाइजेशन को हैंड ओवर कर देना जिसमें वो बहुत बढ़िया है। जैसे एक एग्जांपल लो, बहुत सिंपल सी बात समझो, मैं कंटेंट क्रिएट कर सकता हूं, मैं क्योंकि ट्यूटर हूं, मैं एक एजुकेटर हूं, मुझे economics, business, international studies, HRM, business organisation management, ये सारे सब्जेक्ट्स जो है मेरे स्पेशलाइज्ड सब्जेक्ट्स हैं, ठीक है। मतलब कह सकते हो आप कि business and economics is something जो मेरा बहुत कोर सब्जेक्ट्स है, ठीक है। तो एक बात बताओ, मैं पढ़ाने में अच्छा हूं, मुझे कंटेंट सारा पता है कि क्या है क्या नहीं है, चीजों को कैसे एक्सप्लेन करना है मुझे आता है। मैंने क्या किया, मैं नीतीश, मैंने अपना लैपटॉप लिया, अपना पेन टैबलेट लिया, अपना वेबकैम लगाया, पूरा सेटअप तैयार किया, और मैंने क्या किया, नीतीश ने एक जैसे रैंडमली क्या किया, मैंने मैंने अपने वीडियो कोर्सेज बना दिए जी कि भाई मेरे को तो वीडियोस पता है कि कैसे बनानी है, क्या टॉपिक है, मुझे आता है, मैं बना देता हूं। मैंने ये वीडियो कोर्सेज तो बना दिए, लेकिन यार आज का जमाना है डिजिटल मार्केटिंग का, भाई मैं तो किसी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म को यूज ही नहीं करता, ठीक है, और मैं सच में नहीं यूज करता। ले देके मेरे पास एक फेसबुक का अकाउंट है, और वो फेसबुक का अकाउंट भी मैंने कब लास्ट लॉग इन किया था मुझे ये भी याद नहीं आता। कभी once in a blue moon चार छह महीने में कभी लॉग इन कर लूं तो मैं लॉग इन कर लूं, तो मैंने वो भी लॉग इन नहीं कर रखा, ठीक है।
तो मैंने कहा कि भाई ये वर्मा साहब तुमने वीडियो रिकॉर्डिंग्स तो बना दी, ठीक है, तो तुम कहाँ बेचोगे? तो मैंने कहा चलो एक काम करता हूँ, थोड़ा बहुत यूट्यूब पे बेचना शुरू करता हूँ कि यूट्यूब पे डालता हूँ, उससे क्या पता लोगों तक पहुंच जाए। चलो एक ऑप्शन आ गया। फिर मैंने कहा चलो एक काम करता हूँ, फेसबुक पे डालना शुरू कर देता हूँ, क्या पता फेसबुक के थ्रू भी लोग मुझे क्या कर ले, रीच कर ले, उससे हो जाएगा। लेकिन हालांकि जब मेरे पास व्यूअरशिप ही नहीं है तो मेरा कंटेंट बिकेगा कैसे? मैं कितना ही अच्छा पढ़ा लूं, लेकिन अगर वो टाइमली आप तक पहुंचेगा नहीं तो आपके काम का नहीं, कैसे बात बनेगी? अब मेरे को क्या हुआ, एक स्टूडेंट आया, मैंने पूछा और भाई क्या कर रहा है आजकल तू? तो कहा सर कुछ नहीं कर रहा। मैंने कहा तू तब भी टाइम पास कर रहा था, अब भी टाइम पास कर रहा है? मैंने कहा नहीं सर टाइम पास तो नहीं, मार्केट में हाल फिलहाल एक कोर्स चल रहा है जिसका नाम है डिजिटल मार्केटिंग, मैंने वही किया। मैंने कहा भाई एक बात बता, मार्केटिंग तो पता है, डिजिटल मार्केटिंग थोड़ा सा एक्सप्लेन कर दे। सॉरी पता नहीं स्नीज आने वाला, लेकिन हो नहीं रहा, आप समझ सकते हो फीलिंग, बहुत खतरनाक फीलिंग है। तो डिजिटल मार्केटिंग कर रहा हूँ सर। मैंने कहा क्या होता है इसमें? उसने कुछ नहीं सर, फेसबुक के थ्रू, गूगल एड्स के थ्रू, इंस्टाग्राम के थ्रू और यूट्यूब पे व्यूज लेकर के आने। मैंने कहा तू तो काम का बंदा, डिटेल में समझा। वो क्या है सर कुछ नहीं, आपके पास जो भी कंटेंट है आप वो कंटेंट मुझे दे दो, पर डे की कितने रुपीस की एड चलानी है मुझे वो बता दो, कौन सी एज ग्रुप में चलानी है वो बता दो, कौन कौन सी कंट्री में चलानी है वो बता दो, ठीक है, कौन से जेंडर को ज्यादा दिखानी है वो बता दो, मेरे को सब कौन से लैंग्वेज के लोगों को दिखानी है वो बता दो, सब बता दो, मैं अपने आप ही आपकी एड्स चला दूंगा और एड्स के थ्रू लोग आप पे आ जाएंगे। मैंने कहा ये तो बहुत अच्छी चीज है। तो मैंने उसे बोला कि भाई तू एक काम कर, मैं तो पूरे साल कंटेंट क्रिएट करूंगा, पूरे साल मुझे चाहिए, तो तू एक काम कर, तू मुझे ना एक अपना मंथली या क्वार्टरली या हाफ ईयरली या फिर एनुअल एक तू पैकेज बता दे कि भाई मैं तेरे को वीडियोस बना के दे दिया करूंगा, मेरा फेसबुक हैंडल, मेरा इंस्टाग्राम हैंडल, मेरा एक्स, अब तो ट्विटर नहीं होके वो एक्स हो गया, मेरा एक्स हैंडल, मेरी लिंक्डइन प्रोफाइल, उन सब पे एक काम कर भाई, तू सब पे तू ऐड चला, कैसे चलाएगा क्या करेगा वो तू देख, मेरे को व्यूअरशिप ला के दे दे। मैंने कहा ठीक है सर। मतलब मैं अच्छा हूं पढ़ाने में, कंटेंट क्रिएट करने में, लेकिन ये बंदा अच्छा है उसी कंटेंट को टारगेट ऑडियंस तक पहुंचाने में, इन शॉर्ट सेल करने में। तो मैंने अपना पूरा जो मार्केटिंग का प्रोसेस है वो किसको दे दिया, इसको, बिजनेस प्रोसेस आउटसोर्सिंग। बिजनेस का एक प्रोसेस क्या करना, आउटसोर्स करना किसी ऐसे पर्सन को, ऐसी ऑर्गेनाइजेशन को जिसमें वो परफेक्ट और स्पेशलाइजेशन रखती हो, राइट। होपफुली आपको क्लियर हो गया होगा। तो यही लिखा हुआ है। नेक्स्ट हमें दे रखा है क्या, health problems. As people can easily travel from one country to another, this also led to spread of diseases. अब यार इसके बारे में तो देखो बताने की जरूरत ही नहीं है, क्योंकि आप जो भी हो, जहां भी हो, जैसे भी हो, अब तो मैं ये भी अज्यूम नहीं कर रहा आप इंडिया में हो और नॉर्थ इंडिया में हो, आप कहाँ पे हो, आप सबको पता है, क्योंकि पूरी दुनिया ने एक बहुत बड़ी बीमारी को फेस किया, एंड दैट वाज कोविड।
नाइनटीन। और ये क्यों आया? globalization का एक अगर कोई बहुत सिवियर लेवल पे जाकर के एक बहुत अनएक्सेप्शनल कोई इम्पैक्ट देखना हो नेगेटिव, तो कोविड नाइनटीन। क्योंकि ट्रेसेस अगर बात करें, एविडेंसेस की बात करें, स्टडीज की बात करें, तो हुआ तो यही ना कि कहाँ पे शुरू हुआ था जी? शुरू तो ये चाइना में हुआ था, ठीक है, चाइना में शुरू हुआ, लेकिन क्योंकि चाइना है, चाइना से तो दुनिया में किसी का भी काम बिना चाइना के तो आज के डेट में चलता नहीं है, तो चाइना के साथ ट्रेड तो आप करते ही हो। तो चाइना में शुरू हुआ, चाइना के ट्रेड के साथ शुरू हुआ, लेकिन ये चीज चाइना को क्रॉस करके कहाँ पहुंची? तो दुनिया के जितने भी कोने सब में पहुंच गई। कैसे पहुंच गई जी? क्योंकि चाइना के लोग थे, चाइना से ट्रेड हो रहा था, उसमें ये बोला गया था कि कहीं तुम छुओगे तो उसमें भी कोविड आ जाएगा, लोग ट्रैवल करेंगे, तो चाइना से सामान भी आ रहा था, चाइना से लोग भी आ रहे थे, चाइना में लोग भी जा रहे थे, तो इस ट्रैवलिंग की वजह से international लेवल पे वो जो एक डिसीज था, वो एक वो एक डिसीज जो कि एक एक कंट्री तक था, वो क्या हो गया स्टूडेंट, वो डिसीज पूरा का पूरा पेंडेमिक बन गया, महामारी जो पूरे विश्व में फैल गई। तो एक ये नुकसान भी है, right. Competition to domestic companies, अब ये क्या होता है देखो मैं बताता हूँ, इसका बहुत सिंपल है। आ, थोड़ा बहुत इसको रब कर ले, क्या रब करें, कोविड कर लेते हैं, बिल गेट्स साहब को रब कर लेते हैं। तो अब देखो कि डोमेस्टिक कंपनीज जो है उनको क्या नुकसान है। अब देखो स्टूडेंट, अज्यूमिंग दैट आप जो भी स्टूडेंट है, जैसे भी स्टूडेंट है, लाइक शूज आप पहनते होगे, वॉचेस आप पहनते होगे, कपड़े तो ऑब्वियसली बात है पहन ही रहे हो, international फूड चेन से खाना भी आप खा ही रहे हो। आप एक बात सोच के देखो, अगर आपसे कोई ये पूछे कि यार लास्ट टाइम तूने शूज जो लिए थे वो इंडियन कौन सा ब्रांड था, नाम ही याद नहीं है, या तो छोड़ दो। और हमारे जो थोड़े बड़े बुजुर्ग हैं उनको ये लगता है कि बाटा जो है वो इंडियन कंपनी है, लेकिन बाटा इंडियन कंपनी नहीं है, बाटा है आ, मैं श्योर नहीं हूँ बट यूरोप में किसी कंट्री की, मेरे ख्याल स्वीडन या कोई ऐसे ही कंट्री है, एस नाम से ही कोई कंट्री है जहां तक मेरी सोच समझ है, वो वहां की कंपनी है, ठीक है। और लेकिन बहुत लंबे टाइम से है तो लोगों को लगता है कि भाई बाटा इंडियन है, लेकिन इंडियन नहीं है। तो बात आती है, सवाल ये आता है कि मैक्सिमम टाइम जो हम प्रोडक्ट लेते हैं वो किसके हैं, कौन। अब इंडिया में एक ले दे के बड़े मुश्किल से एक ब्रांड शुरू हुआ आ, जिसकी बहुत एडवर्टीजमेंट भी की थी आ, अक्षय कुमार सर ने, बहुत दबा के एडवर्टीजमेंट करी, स्पार्क्स है, इंडियन शूज शूज है, ये है वो है, ऐसे ऐसे करके बहुत एडवर्टीजमेंट हुई। लेकिन स्टूडेंट आज की डेट में कहाँ है, किसी को नहीं पता ये ब्रांड आज की डेट में कहाँ है, मतलब बिल्कुल नामो निशान ही नहीं बचे हैं। मतलब कहीं कहीं पे कहीं पे इसका शोरूम दिख जाए, क्योंकि रिलैक्सो ओन करता है इसको, तो कहीं पे दिख जाए बाटा बा, बाटा क्या सॉरी स्पार्क्स के शूज वगैरह दिख जाए तो दिख जाए, वरना इसको पूरी तरीके से खत्म कर दिया किसने, तीन ब्रांड में मेजर कहूंगा, प्यूमा, एडिडास, ये तीन ने मिलकर पूरी तरीके से खत्म कर दिया, क्योंकि ज्यादातर जो भी स्पोर्ट्स की लाइन में जा रहा है वो इन्हीं तीनों में से किसी जूते को ज्यादातर प्रेफर करते हैं, प्यूमा, एडिडास, नाइकी। अब आजकल मैं देख रहा हूं कि आजकल, ठीक है, आजकल जो थोड़ा फेमस गेन कर रहा है, ठीक है, कपड़ों के मामले में बात कर रहा हूँ, एच एन एम जो है आजकल बड़ा यूथ के अंदर बहुत, क्योंकि जो मैंने देखा भी है मिंत्रा वगैरह की वेबसाइट पे, अफोर्डेबल कपड़े बनाता है, ठीक है, अच्छे कपड़े और अफोर्डेबल रेट पे। यही प्रॉब्लम है कि जब इंटरनेशनल ब्रांड्स एंटर करते हैं ना, तो क्योंकि तुम्हारी डोमेस्टिक कंपनीज के पास इतना टेक्नोलॉजी नहीं होता, इतना मतलब प्रिसीशन नहीं होता, इतनी अच्छी क्वालिटी नहीं होती, तो वो इंटरनेशनल कंपटीशन को बियर नहीं कर पाती और वो पूरी तरीके से क्या हो जाती है, डिस्ट्रॉय। ये एक नुकसान है कि तुम्हारी डोमेस्टिक कंपनीज इंटरनेशनल कंपटीशन के से ग्रो नहीं कर पाएंगी, राइट। नेक्स्ट है अनएथिकल एंड इलीगल एक्टिविटीज। देखो स्टूडेंट्स, जो चीजें अच्छी हैं वो बुरी भी है। आपने बहुत बार सुना होगा हवाला का पैसा आता है। अब ये हवाला का पैसा क्या है? अब एक बात सोच के देखो ना, ना कभी फॉरेन से उन लोग उठ करके हमारे देशों में ट्रेड करने के लिए आते, और ना ही उनके साथ आने वाली जितनी भी बुरी चीजें थी, चाहे उनके कल्चर का जो भी ड्रॉबैक्स थे, ठीक है, या ड्रग्स थे, ये सब चीजें इंडिया इतने, इंडिया को ड्रग्स से और इन सब चीजों से कोई मतलब नहीं था। लेकिन आज क्योंकि वो लोग यहाँ पे आ रहे हैं तो अपना कल्चर तो लेके आ रहे हैं, तो उसकी वजह से ड्रग्स हो गए। और क्योंकि देखो शिप्स के थ्रू आता है सामान या एयर के थ्रू आता है सामान, तो आपको भी इस बात की समझ आती है। आजकल आप मूवीज बहुत सारी देखते ही होंगे, उन मूवीज में भी दिखाते हैं कि शिप के थ्रू या प्लेन में छुपा करके सामान को इलीगली भेजा जाता है, चाहे फिर जानवरों को मार करके भेजा जाता है। तो बहुत सी इलीगल एक्टिविटीज भी जो है वो कंडक्ट हो रही है इंटरनेशनल ट्रेड और globalization की आड़ में। अच्छा, इसके ऊपर रिसेंटली एक छोटी सी मूवी भी बताता हूं मैं आपको, याद करो कौन सी मूवी थी? पुष्पा। एग्जैक्टली, पुष्पा में यही तो दिखाया गया कि भाई वो जापान के लोगों को बहुत पसंद है लाल चंदन से बना हुआ फर्नीचर और गिटार, क्योंकि वो करोड़ों का बनता है। इसके चक्कर में लाल चंदन को इलीगल तरीके से ग्रो किया जा रहा है तमिलनाडु के जंगलों के अंदर, ठीक है, और फॉरेस्ट डिपार्टमेंट के बिना नजर में आए उसको ग्रो कर रहे हैं, उसको भेज रहे हैं बाहर। तो भाई इलीगल जो है वो इलीगल है, ठीक है, चाहे कुछ भी हो। तो लेकिन हो रहा है ना, किसकी आड़ में? globalization, क्योंकि globalization है तो किसी ना किसी बहाने ये सामान भेजना है तो चलो साथ में ये सामान भी भेज दो। तो that is unethical and illegal activities. Human trafficking के केस बहुत सुनने में आते हैं कि वो क्या करते हैं, बैकवर्ड एरियाज में जाते हैं, वहां से लड़के लड़कियों को पकड़ते हैं।
सेक्स स्लेवरी के लिए या फिर नॉर्मल स्लेवरी के लिए क्या करते हैं, उनको झोंक देते हैं भैया दस दस साल के बच्चों को पकड़ लिया कि उस, उस कंट्री में जाके बेच दिया। इसके ऊपर भी एक मूवी है, मतलब वो मूवी अभी आई है लेकिन उसका जो थीम है, उसका जो थीम लिया गया है वो ब्रिटिश एरा का है। आ, यार अभी तो अवार्ड जीता उसने आर आर आर, उसमें यही तो दिखाया कि वो स्ट्राइक के एक छोटी सी बच्ची होती है क्योंकि अच्छा गाना गा रही होती है तो वो चार पांच सिक्के देते हैं और ब्रिटिशर उठा के ले जाते हैं कि चलो भाई अच्छा गाना गा रही है हम ले चलेंगे। ये चीजें होती थी, होती है और होती आ रही है काफी टाइम से। globalization है तो इसके ये नेगेटिव इंपैक्ट है, ठीक है। आगे देखते हैं एनवायरमेंटल इश्यूज। अब ये एनवायरमेंटल इश्यूज कैसे है भैया? इलॉन मस्क सर ने कहा मैं टेस्ला का प्लांट तो यहाँ पे लगाऊंगा, ठीक है, और मैं दबा के अपना इंडस्ट्री चलाऊंगा, काम करूंगा। भाई जो इंडस्ट्री काम करेगी तो उसमें बहुत सी चिमनीज होंगी, तो इंडस्ट्री में चिमनीज होंगी तो चिमनीज में से क्या निकलेगा? चिमनीज में से निकलेगी एयर, ठीक है। एयर नहीं होती, वो होती है हार्मफुल गैसेस, ठीक है। और वो हार्मफुल गैसेस क्या करेंगी? वो हार्मफुल गैसेस आसपास की हवा में जाएंगी और पूरी तरीके से वो गैसेस हवा में मिलने के बाद जो भी आपकी हवा है उसको क्या करेगी? पॉल्यूट करेगी। सिमिलरली इन्हीं इंडस्ट्रीज से जो वेस्ट निकलेगा, इंडस्ट्रियल वेस्ट, वो नालियों के थ्रू, सीवर्स के थ्रू किसमें जाएगा? वाटर में। और वो वाटर का बहुत सा पोर्शन जो आसपास के लोकल लोग होते हैं, हैबिटेट होता है, वो यूज करता है अपने डेली पर्पस के लिए, लेकिन वो वाटर अब क्या हो चुका है? कंटेमिनेटेड हो चुका है, ठीक है। तो ये सारी चीजें, यहां से एयर पोल्यूशन, यहां से वाटर पोल्यूशन, ये दोनों ही चीजें मिलकर के हमारे आसपास के एनवायरनमेंट को पूरी तरीके से खराब करेंगे। तो environmental crisis is another problem. So next है नेशनल आइडेंटिटीज लॉस। ओके, अब ये नेशनल आइडेंटिटी लॉस कैसे है तो मैं आपको समझाता हूं। Please bear with me students, थोड़ा सा दिक्कत हो रही है, पता नहीं क्यों। नेशनल आइडेंटिटी लॉस होती है, ये चीज मैं आपको समझाता हूँ, नेशनल पे बाद में आएंगे, पहले एक छोटा सा एग्जांपल देता हूँ। ये ज्यादातर वो स्टूडेंट्स कनेक्ट कर पाएंगे जो प्रॉपर डेलाइट है, जो दिल्ली में रहते हैं। स्टूडेंट्स देखो एक बात समझो, अगर आप उत्तर प्रदेश में जाते हो कभी, जो भी उत्तर प्रदेश के स्टूडेंट्स है वो समझ पाएंगे, आपके पास एक कल्चर है, है ना, कि हमारे में ऐसा होता है, हमारे में वैसा होता है। अगर आप बिहार से हैं तो आप भी कनेक्ट कर पाएंगे कि हमारे कल्चर में ये होता है, हमारे कल्चर में वो होता है। अगर आप लेट्स सपोज हरियाणा से हैं तो आप भी कनेक्ट कर पाएंगे कि भाई हमारे हरियाणा में ये खाया जाता है, वो खाया जाता है, ठीक है। लेट्स सपोज आप राजस्थान से हैं, आप कहेंगे भाई हमारा कल्चर तो ये है, शादी ऐसे होती है, खाना ये होता है, ठीक है। और लेट्स सपोज आप वेस्ट बंगाल से हैं तो आप बोलेंगे जी हमारा कल्चर ये है। सिमिलरली आप बोलेंगे साउथ से हैं, साउथ में केरला से हैं तो हमारा कल्चर ये है। अब ये सारे लोग कहाँ आके मिल रहे हैं? ये सारे लोग आके मिलते हैं।
दिल्ली में। अब पूछा जाता है भाई दिल्ली का कल्चर क्या, वो कहते हैं ना, क्या कहते हैं, पानी रे पानी तेरा रंग, तेरा रंग कैसा, तो बोलता है भाई मेरा तो कोई कलर ही नहीं है। तो सेम वही बात है, दिल्ली का क्या कल्चर है, कोई कल्चर ही नहीं है, क्योंकि दिल्ली में डेलाइट्स तो बहुत कम रह गए। मतलब वो लोग जो प्रॉपरली डेलाइट्स हैं, जो ये बोले कि हाँ भाई हम बॉर्न एंड ब्रॉट अप, हमारे एंसेस्टर्स भी दिल्ली के हैं, तो, तो बहुत कम लोग बचे हैं, और बचे भी हैं तो वो थोड़ी बहुत पंजाबी कम्युनिटीज, सिख कम्युनिटीज वो ही है। तो एक प्रॉपर दिल्ली का अपना कोई कल्चर नहीं है। आप दिल्ली में देखना, जब ये ओणम होता है तो ओणम की सेलिब्रेशन भी चल रही है दिल्ली के अंदर, क्रिसमस की सेलिब्रेशन भी चल रही है, दिवाली की सेलिब्रेशन भी चल रही है, ईद की भी चल रही है, सरस्वती पूजा भी चल रही है, मुहर्रम भी मनाया जा रहा है, छठ पूजा भी मनाई जा रही है। Everything is going in Delhi. तो दिल्ली का अपना आइडेंटिटी स्टूडेंट से कुछ रह नहीं गया, राइट। अब आसपास के जितने भी ये स्टेट्स के लोग हैं, ये बड़े आराम से बोल देते हैं अरे दिल्ली तो ऐसा, दिल्ली तो वैसा है, ठीक है भाई। तो ये दिल्ली ऐसा दिल्ली वैसा किया किसने? डेलाइट्स ने नहीं किया, ये तो तुम लोगों ने आके किया। तुम लोग डिफरेंट डिफरेंट स्टेट से आए, स्टेट्स में, स्टेट में आए, स्टेट के रिसोर्सेज को यूज नहीं किया, एक्सप्लॉइट किया, अपने स्टेट्स को बेटर किया और फिर चले गए। ये गाली दे करके कि दिल्ली तो ऐसा है, दिल्ली तो वैसा है। भाई दिल्ली अपने आप थोड़ी ना ऐसा हो गया, दिल्ली में रहने वाले जो थे उन्होंने किया। जो प्रॉपर डिलाइट्स है वो तो बहुत रिच है, ज्यादातर जो डिलाइट्स होंगे ऑब्वियसली बात है, आप सोच के देखो ना, जो यूपी बिहार से आप कहते हो हमारी यूपी में इतनी जमीन है, बिहार में इतनी जमीन है, क्यों? क्योंकि आपके एंसेस्टर्स यूपी और बिहार के हैं, तो आपके पास वहां जमीन है। अब ये सोच के देखो, जिसके एंसेस्टर्स दिल्ली के होंगे उसके पास जो दिल्ली में जमीनें होंगी उसकी वैल्यू समझ रहे हो, तो पता नहीं कितने अरबों खरबों पति, कितने मिलियनेयर होंगे। तो क्यों ही क्राइम और क्यों ही वो छोटी मोटी चीजों में इलिसिट एक्टिविटीज के अंदर पार्टिसिपेट करेंगे। आप समझ रहे हो, कनेक्ट कर रहे हो मेरी बात को? That is the way. तो जब फॉरेन की कंपनीज बार बार बहुत ज्यादा आती हैं किसी भी कंट्री के अंदर, तो उनका कल्चर, उनकी आइडेंटिटी खत्म हो जाता है पूरी तरीके से, वो सब कुछ बाहर का ही रह जाता है, राइट। तो ये है नेशनल आइडेंटिटी का लॉस। होपफुली आप कनेक्ट कर पाएंगे। और ये बात मैंने इसलिए भी बोली है कि स्टूडेंट कभी कोई बोले दिल्ली खराब है, दिल, दिल्ली खराब नहीं है, दिल्ली को खराब कर दिया गया है ये ये मल्टी कल्चर की वजह से। इन सब के अपने अपने स्टेट्स एकदम ओके है, लेकिन दिल्ली को पूरी तरीके से सारे के सारे जो अलग अलग जगह से लोग आए हैं उन सब ने आया, अपना पर्पस सॉल्व किया, अपने स्टेट्स में चले गए और दिल्ली जैसा था वैसा खराब करके चले गए, राइट। चलो, पॉलिटिकल रिस्क एंड टेंशन, अब ये क्या है देखो, अब ये ऐसे होता है कि देखो आज हमारे जो ऑनरेबल प्राइम मिनिस्टर हैं, ठीक है, पीएम मोदी जी, मोदी जी की वजह से आज चाहे टेस्ला हो चाहे दुनिया की कोई भी कंट्री हो, वो इंडिया को एक पोटेंशियल कंट्री मान करके इंडिया में इन्वेस्टमेंट्स करने को रेडी है। They want to invest more and more in India. वो चाह रहे हैं कि इंडिया में जितना ज्यादा पैसा हो सके हम इन्वेस्ट करेंगे, हमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। कि किसके बिहाफ पे? मोदी जी के बिहाफ पे। लेकिन ये जो प्रॉब्लम है, ये पॉलिटिकल रिस्क और टेंशन कैसे लेके आता है? क्योंकि अब हमारी जो पॉलिटिक्स है वो सिर्फ नेशनल लेवल पे नहीं रह गई है, इसमें इंटरनेशनल लोग भी इन्वॉल्व है, क्योंकि अब उनका भी एक हित जुड़ चुका होता है कि अगर मोदी जी नहीं जीते, अगर वो पार्टी नहीं आई, तो जो हमसे प्रोमिसेस किए गए हैं, जो हमारे साथ कॉन्ट्रैक्ट्स किए गए हैं, उन्हें कैसे फुलफिल किया जाएगा। तो that is called the political risk and tension. तो आप समझ पा रहे हैं कि पॉलिटिकल रिस्क और पॉलिटिकल टेंशन का मतलब क्या है कि जब फॉरेन से कंपनीज आपके देश में आएंगी तो वो आपकी कंट्री की पॉलिटिक्स में पार्टिसिपेट करेंगी, अपने ओपिनियंस देंगी, क्योंकि उनको पता है कि ऐसा होगा वैसा होगा, which can also lead to war and political instability in the country. ठीक है, नेक्स्ट हमारे पास यह है growing gap between rich and poor. कैसे? यार देखो, बहुत सिंपल सी सिंपल सी बात है। जब बड़ी बड़ी कंपनीज इंडिया में आएंगी तो सबसे पहले समझो, एक बात समझो कि अगर मैं बिजनेस की बात करूं तो बिजनेस को अगर मैं देखूं तो आप बिजनेस को या तो प्राइमरी सेक्टर के किसी बिजनेस में होंगे, ठीक है, या आप सेकेंडरी सेक्टर के किसी बिजनेस में होंगे, या फिर आप टर्शरी सेक्टर के किसी बिजनेस में होंगे। राइट स्टूडेंट, यही होगा, ठीक है, और तो कोई तरीका नहीं है आपके बिजनेस करने का, ठीक है। तो प्राइमरी में है, टर्शरी में है, या फिर आप किस में है, सेकेंडरी में। ज्यादातर प्राइमरी और सेकेंडरी में इन्वेस्टमेंट्स नहीं आती, मेजर इन्वेस्टमेंट आती है स्टूडेंट टर्शरी सेक्टर। मेजर, मैं ऐसा नहीं कह रहा कि बिल्कुल भी नहीं, मेजर जो आता है वो सर्विस सेक्टर ही जो होता है उसी की इन्वेस्टमेंट आती है। और सर्विस सेक्टर में हमेशा जो लोग चाहिए स्टूडेंट वो चाहिए होते हैं हाईली स्किल्ड। सर्विस सेक्टर छोटी मोटी एम्प्लॉयमेंट, छोटे मोटे लोगों को काम नहीं रखता। सर्विस सेक्टर में जो मेन काम और मेन चीज होती है वो किसकी होती है स्टूडेंट्स, वो मेन चीज होती है आपकी हाईली जो स्किल्ड लोग हैं उनको ही काम दिया जाएगा। अब आप सोच के देखो, अगर हाईली स्किल्ड लोगों को ही काम दिया जाएगा तो जो बाकी लोग हैं उनका क्या नहीं हो पाएगा। तो यहां से एक गैप क्रिएट होना शुरू हुआ। दूसरी बात, जब ये बड़ी बड़ी कंपनीज आपके देश में आएंगी तो ये छोटी मोटी जो इंडस्ट्रीज है, स्मॉल स्केल इंडस्ट्रीज, इनको तो खत्म ही कर देंगी। तो जो ये लोग थे इनकी इनकम का क्या, उनकी भी इनकम खत्म हो गई। तो इसी वजह से जब बड़ी कंपनीज आती हैं तो स्किल्ड लोगों में और छोटी मोटी इंडस्ट्रीज के खत्म होने की वजह से जो रिच और पुअर का गैप है वो बहुत ज्यादा बढ़ जाता है, क्योंकि globalization की वजह से कोई छोटी कंपनी थोड़ी ना आ जाएगी। कोई कंपनी जो यूएस में लेस देन सपोज साल का एक लाख दो लाख डॉलर ही कमा रही है यूएस के हिसाब से बात, तो वो कोई बड़ी कंपनी थोड़ी ना है, है ना। यूएस के हिसाब से तो वो कुछ भी नहीं हुआ, वो तो वो यही है कि वो अपना वहां पे कमाएगा, अपने खर्चे वर्चे कर लेगा, खर्चे वर्चे करने के बाद थोड़ा अपना प्रॉफिट बना के अपनी जिंदगी अच्छी जी लेगा। लेकिन वो एक लाख दो लाख डॉलर बंदा ये नहीं सोच सकता कि मैं इंडिया में जाऊं या मैं किसी और देश में जाकर के अपने बिजनेस को प्रॉपर सेटअप करूं।
लेकिन जो बड़ी कंपनी जैसे कि टेस्ला जैसी कंपनी, गूगल जैसी कंपनी, एडिडास जैसी कंपनी, नाइकी जैसी कंपनी, ज़ारा जैसी कंपनी है, जब दूसरे देशों में जाती है, एक इनका इम्पैक्ट भी तो होता है ना, ओहो मैंने इसकी शर्ट पहनी है, ओहो मैंने तो इसकी गाड़ी ले रखी है, तो इसका एक इम्पैक्ट भी है। अब क्योंकि इसका एक इम्पैक्ट भी है, इस इम्पैक्ट की वजह से लोग उसके टुवर्ड्स खींचे जाते हैं कि ये चाहिए, ये चाहिए, ये चाहिए, एंड वो चाहत उन चीज़ों की छोटे ब्रांड्स को, डोमेस्टिक ब्रांड्स को खत्म कर देती है, जिससे कि वो बेचारे बिल्कुल अपनी वल्नरेबल स्टेट में आ जाते हैं और बड़े ब्रांड्स फ्लरिश कर जाते हैं। तो इस वजह से गैप जो होता है वो वाइड हो जाता है, राइट। अब ये तो पूरी बातें हमारे पास किसकी हो गई, ये पूरी बातें हमारे पास हो गई कि हमारे पास डोमेस्टिक बिजनेस क्या थे और international बिजनेस क्या था, globalization के फायदे क्या थे, नुकसान क्या थे।